नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। गुलाम नबी आजाद, गुलाम नबी आजाद को लगातार एक के बाद एक झटके मिल रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि राहुल गांधी ने भरी मंच पर जम्मू कश्मीर में जो है गुलाम नबी आजाद का मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा कि 90% पार्टी तो कांग्रेस पार्टी में आ चुकी है, लेकिन गुलाम नबी आजाद का हम जिक्र ही क्यों कर रहे हैं। इस तरीके की बात कहते हुए नजर आए हैं राहुल गांधी। और सबसे बड़ी बात यह है कि गुलाम नबी आजाद एक बड़ा चेहरा है। कहा जाता है गुलाम नबी आजाद जब कांग्रेस में रहे तो बहुत कुछ कांग्रेस पार्टी के लिए किया। पहले आप राहुल गांधी का इस वीडियो को सुनिए, जिस तरीके से राहुल गांधी यहाँ पर गुलाम नबी आजाद का मजाक उड़ाते हुए नजर आ रहे हैं।
राहुल जी, ये जो आपकी भारत जोड़ो यात्रा, आपने कहा कि भारत को जोड़ने के लिए है, अगर ये आपके भारत को जोड़ने के लिए आपकी यात्रा है और आपकी छवि के परिवर्तन के लिए नहीं है, तो जिस समय आप लखनपुर में आए वहां पर डोगरा स्वाभिमान संगठन के चौधरी लाल सिंह भी आए थे और अन्य कई और जम्मू में क्षेत्रीय दल हैं, जिन क्षेत्रीय दलों ने, वो जो क्षेत्रीय दल आपकी भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हो सकते थे, लेकिन एक तो उनका अनादर किया गया, उन्हें आपने स्टेज पर नहीं बुलाया, और उसके बाद बाकी जो यहाँ के दल हैं उनमें से किसी को आपने आमंत्रित भी नहीं किया, उसमें गुलाम नबी आजाद की डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी भी है। तो जानना चाहूंगा कि अगर आपकी छवि के परिवर्तन के लिए यात्रा नहीं।
नहीं, ला, लाल सिंह, लाल सिंह जी ने यात्रा को सपोर्ट किया और उनके सेंटिमेंट को हम अप्रिशिएट करते हैं। गुलाम नबी जी की जो पार्टी थी वो तो हमारे स्टेज पे बैठे थे लोग, 90% of them are already in the Congress. So अब now I think there's only Ghulam Nabi Azad ji on that side. So I don't know if you want me to adar karo him, I will adar karo him also. No problem. My, my respects uh, to Ghulam Nabi ji.
Daily Taskeen से।
And, and I, and I apologize for any hurt that we may have caused either Lal Singh ji or Ghulam Nabi Azad ji.
तो देखा आपने इस वीडियो को। इस वीडियो को देखने के बाद अब हम अपने जो सहयोगी उनसे चर्चा करेंगे कि आखिर क्या गुलाम नबी आजाद की परवाह नहीं है, क्या गुलाम नबी आजाद को कांग्रेस पार्टी में शामिल नहीं करवाना है। क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर जयराम रमेश ने टिप्पणी की थी। जयराम रमेश ने साफ तौर पर कहा था कि ऐसे नेताओं की कोई जगह नहीं है जो राहुल गांधी के लिए और सोनिया गांधी के लिए अस्वीकार्य भाषा का प्रयोग करे। इसके बावजूद भी देखा गया कि उसी पार्टी के तमाम नेताओं को जो है कांग्रेस पार्टी में जगह मिली। हमारे साथ आसिफ मौजूद है, उनसे एक सवाल लेंगे कि जिस तरीके से जम्मू कश्मीर में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, भारत जोड़ो यात्रा के बीच लगातार राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने भरी मंच पर जो है गुलाम नबी आजाद का मजाक उड़ा दिया। वो वीडियो भी आप देख सकते हैं, देखेंगे। लेकिन यहाँ पर पत्रकार जब सवाल पूछता है गुलाम नबी आजाद को आपने न्योता क्यों नहीं भेजा, तमाम सवाल जब उठते हैं तो कहीं ना कहीं वो कह देती है गुलाम नबी आजाद को क्यों, क्योंकि 90% लोग तो जो है कांग्रेस पार्टी में ही शामिल हो चुके हैं, तो क्या गुलाम नबी आजाद का कोई अस्तित्व है ही नहीं?
देखिए ऋतिक, अगर गुलाम नबी आज़ाद की हम बात करते हैं, राहुल गांधी इन दिनों जो बयान दे रहे हैं, देखिए उसके अंदर सीरियसनेस तो आ गया है। कल आपने देखा होगा दिग्विजय सिंह जब हमारे देश के सेना को लेकर गलत बयानबाजी कर रहे थे, तो उसके बाद उन्होंने खुलकर अपनी बातें रखी कि देखिए हम उसका खुलकर बहिष्कार करते हैं, डिसअपॉइंटेड का उन्होंने शब्दों का इस्तेमाल किया। अब देखिए दरअसल मसला ये है कि राहुल गांधी ये कहना चाह रहे हैं कि गुलाम नबी आज़ाद ने जो कदम उठाया है जम्मू कश्मीर के लिए, तो पचास सालों तक जो रहे और उसके बाद राज्यसभा भी गए, कई बार वो मंत्री भी हुए, उसके बावजूद उन्होंने साथ छोड़ दिया था। इस बात का राहुल गांधी को तकलीफ है क्योंकि हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बातें कर रहे हैं और लाजमी है कि देखिए जो पार्टी आपको इतना दिया, आपने पार्टी के लिए क्या दिया, क्योंकि आज पार्टी कमज़ोर है, पार्टी आज फिर से लड़खड़ा रही है, फिर से उठ रही है, तो ऐसे में उनको मजबूती की ज़रूरत है और आपने छोड़ दिया। तो मुझे लगता है कि देखिए वापसी अब इसलिए वो नहीं कर पाएंगे क्योंकि अब उनके ईगो पे आ गई बात है। जैसे कि कैप्टन अमरिंदर की बात कर लीजिए, सुनील जाखड़ की बात कर लीजिए, ये लोग आज कोई बड़ा चीज़ नहीं कर रहे हैं कांग्रेस छोड़कर, लेकिन अब वो नहीं कर सकते क्योंकि उनके अपनी इज्जत की बात आ जाती है। लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि इन चीज़ों को एक अलग दरकिनार कर उन्हें वापसी कर लेनी चाहिए, क्योंकि बार-बार राहुल गांधी उनका जिक्र कर यही जो है कहीं ना कहीं संकेत मैसेज दे रहा है कि भाई आपकी ज़रूरत है, आप वापसी कीजिए।
बिल्कुल, देखिए गुलाम नबी आज़ाद की वापसी होगी या नहीं होगी ये समय तय करेगा, लेकिन राहुल गांधी से ये लग रहा था कि कहीं ना कहीं गुलाम नबी आज़ाद के लिए वो मुंह खोलेंगे, यानी कि पार्टी में वापसी कराने की बातें करेंगे। लेकिन इसके बावजूद देखा गया कि राहुल गांधी ने भरी मंच पर गुलाम नबी आज़ाद को लेकर जो टिप्पणी की वो आपने भी सुनी, लेकिन ये टिप्पणी कहीं ना कहीं ये इशारा कर देती है कि गुलाम नबी आज़ाद की कोई भी जगह कांग्रेस पार्टी में नहीं है। हमारे साथ राहुल हैं, राहुल से भी एक सवाल लेंगे कि जिस तरीके से जो माहौल जम्मू कश्मीर का नज़र आ रहा है और ये कहा जा रहा है कि कश्मीर विधानसभा चुनाव के पहले पहले जो है गुलाम नबी आज़ाद को बीजेपी पार्टी में भी शामिल कराया जा सकता है, क्योंकि जब कांग्रेस पार्टी ने बहुत दूर रख दिया तो बीजेपी एक ऑप्शन बचता है और गुलाम नबी आज़ाद सीएम भी रहे हैं, फिर से सीएम बनने का सपना देख रहे हैं। तो क्या लगता है राहुल गांधी ने जो मजाक बनाया तो क्या बीजेपी पार्टी अब गुलाम नबी आज़ाद को मौका देगी?
देखिए, राहुल गांधी ने मजाक नहीं बनाया। राहुल गांधी ने बाकायदा, मैं अगर बात कहूं तो राहुल गांधी क्या कहना चाह रहे हैं और राहुल गांधी ने गुलाम नबी आजाद को लेकर क्या कहा, ये समझने वाली बात है। राहुल गांधी ने कुछ वक्त पहले गुलाम नबी आजाद को लेकर बयान दिया। हालांकि गुलाम नबी आजाद का उस वक्त नाम नहीं लेते, लेकिन राहुल गांधी ने कहा ये एक पार्टी है, पार्टी को पार्टी की तरह से रखिए, अंदर बाहर मत कीजिए। आप दो महीने के बाद बाहर चले जाते हैं, फिर तीन महीने बाद अंदर चले आते हैं, फिर बाहर और अंदर, इससे पार्टी खराब हो जाती है, इससे पार्टी का जो पूरा सीक्वेंस है वो खराब हो जाता है। या तो पार्टी में रहिए या पार्टी छोड़ दीजिए, ये पहली बात है। दूसरी बात, गुलाम नबी आजाद को लेकर राहुल गांधी ने अभी हाल ही में कहा, जब जम्मू कश्मीर पहुंचे उन्होंने कहा मैं आजाद से माफी मांगना चाहता हूं क्योंकि आजाद को लेकर उस तरह के शब्द उनके नहीं थे। तो देखिए, ये कहा जा रहा, मैं ये कहूंगा गुलाम नबी आजाद एक सीनियर लीडर है। सबसे पहले तो गुलाम नबी आजाद को अपना एक स्टैंड क्लियर करना पड़ेगा। या तो आपने जो नई पार्टी बनाई है उस पार्टी को आप आगे लेकर चलिए, लेकिन आपने जो नई पार्टी बनाई है भाई, आपने तो उसका अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया ना, वो तो रजिस्टर्ड भी पार्टी नहीं है। भाई अगर आप चुनाव लड़ेंगे तो किस बिहाफ पर लड़ेंगे? चुनाव लड़ने के लिए पार्टी आपका रजिस्टर्ड होना जरूरी है। और देखिए, चुनाव आयोग की तरफ से अभी आपको जो है रजिस्ट्रेशन का पूरा जो है जो मोहर भी नहीं लगी है। और सबसे बड़ी बात है, गुलाम नबी आजाद के साथ जो नेता है वो वापस कांग्रेस पार्टी के पा, पास चले आए, तो अकेले तो गुलाम नबी आजाद पार्टी नहीं चला पाएंगे।
जब राहुल गांधी कहते हैं कि 90% नेता तो जो है गुलाम नबी आजाद के कांग्रेस में आ चुके हैं, तो तमाम लोग हंसने लगते हैं, जयराम रमेश भी वहां बैठे होते हैं, राहुल गांधी भी हंसते हैं। तो कहीं ना कहीं क्या लगता है ये मजाक था या फिर गुलाम नबी आजाद से को ये महसूस करवा रहे थे कि आपने कांग्रेस पार्टी को छोड़कर बहुत जो है गलत निर्णय लिया था?
देखिए, किसी पार्टी को बनाना बहुत सरल है, आप भी एक पार्टी बना सकते हैं, आप बता दीजिए मेरे पास इतने मेंबर है, इतने लोग हैं, मैं अपनी नई पार्टी बना रहा हूं, लेकिन उस नई पार्टी को आप चलाइए भाई, हर पार्टी आम आदमी पार्टी थोड़ी हो जाएगी। अन्ना आंदोलन के वक्त से जिस तरह से अरविंद केजरीवाल की शुरुआत हुई और रातों रात उन्होंने आम आदमी पार्टी बना ली, भाई यही पार्टी क्या कुछ वक्त पहले पंजाब में कैप्टन अमरिंदर ने नहीं बनाई थी अपनी नई पार्टी, लेकिन होता क्या है वहां पर नहीं चल पाती है। पार्टी बना लेना आसान है, लेकिन आप उस पार्टी को वहां तक पहुंचाने में बहुत मुश्किल लगती है। गुलाम नबी आजाद ने कहा कि भाई कांग्रेस में काम नहीं बन रहा है या कांग्रेस में नहीं लग रहा है तो नई पार्टी बना लेते हैं, लेकिन नई पार्टी बनाने से क्या हुआ भाई, इससे पहले भी बहुत सारी पार्टियां बनी है, बहुत सारे ऐसे हमारे देश में पार्टियां हैं जिसका केवल क्षेत्र स्तर पर रोल नजर आ रहा है। तो देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि गुलाम नबी आजाद कभी कांग्रेस की तारीफ करते हैं, कभी भारत जोड़ो की तारीफ करने लगते हैं, कभी आ, हम देखते हैं कि पीएम मोदी का उनका वो पुराना जो है वीडियो वायरल होने लगता है जिसमें सदन में पीएम मोदी उनको लेकर भावुक हो जाते हैं। तो सबसे पहले गुलाम नबी आजाद को अपना स्टैंड क्लियर करना पड़ेगा, या तो पार्टी से बाहर रहिए, या तो पार्टी में आइए, या बीजेपी के साथ जाइए, उसके बाद जो है आप अपना स्टैंड क्लियर करिए, तब जाकर लगेगा कि हाँ क्या गुलाम नबी आजाद को कहाँ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। वो खुद कंफ्यूज है इस वक्त।
बिल्कुल, देखिए यहाँ पर बड़ा खुलासा राहुल ने किया कि किस तरीके से गुलाम नबी आजाद खुद कंफ्यूज नजर आ रहे हैं। या तो पार्टी को बनाइए, पार्टी खुद की पार्टी में रहिए, या फिर कांग्रेस का जो है दामन थाम लीजिए, या फिर बीजेपी पार्टी में चले जाइए। लेकिन इसके बावजूद भी देखा जा रहा है कि गुलाम नबी आजाद का दिन प्रतिदिन ग्राफ नीचे होता चला जा रहा है। भले ही यहाँ पर राहुल गांधी ने जो है उनसे माफी भी मांगी, लेकिन माफी मांगने के बाद जो वीडियो आज सामने आया, जो आपने भी देखा, वो कहीं ना कहीं आपको नजर आता है किस तरीके से यहाँ पर लोग हंसते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन क्या गुलाम नबी आजाद आने वाले वक्त में कांग्रेस पार्टी में शामिल होंगे या फिर गुलाम नबी आजाद को बीजेपी पार्टी निमंत्रण भेजेगी? आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही। देखते रहिए SPN9news।